राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।
मुख्यमंत्री निवास में स्वर्गीय देवीप्रसाद चौबे की स्मृति में आयोजित वसुंधरा सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने वरिष्ठ पत्रकार लेखक सुधीर सक्सेना को प्रशस्ति पत्र, शॉल और श्रीफल भेंट कर वसुंधरा सम्मान से सम्मानित किया। इस अवसर पर गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू समेत कई नेता मौजूद रहे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि शब्दों को संजोना एक कठिन विधा है, उसमें भावनाएं पिरोना और भी कठिन है। छत्तीसगढ़ समाज बहुत सरल सहज है, लेकिन यह सहजता आसान नहीं है।
देखिए, शब्दों को सजोना एक कठिन विधा है, उसमें भावना के विचार डालना उससे भी कठिन है। लेकिन समाज में जो दिखावटीपन है, बनावटीपन है, वो हमारे छत्तीसगढ़ में नहीं है। हम हमारे यहाँ सहजता है, सरलता है, विनम्रता है, प्रेम है, भाईचारा है। और ये सहजता, सरलता, सहज होना, सरल होना इतना आसान नहीं है जितना कि लोग समझते हैं। कबीर जी ने भी सरलता की बात कही, गुरु घासीदास जी ने भी सरलता की बात कही, गांधी जी ने भी सरलता की बात कही। और सरलता पूर्वक यदि जीवन जिया है तो कीर्तिशेष देवीप्रसाद चौबे ने। तो सहज और सरल होना आसान नहीं है। और और यही कारण है कि हम लोगों को, छत्तीसगढ़ियों को बहुत भोला समझते हैं। मैं भाला की बात नहीं करूंगा, वो आप लोगों का विषय है। मैं तो केवल भोलेपन की बात कहूंगा। छत्तीसगढ़िया लोग बहुत भोले रहते हैं, भोले रहते हैं। लेकिन इस भोलेपन में जो खासियत है वो दूसरे में नहीं है, क्योंकि आप कितना भी आगे बढ़ जाएं, कितना भी बड़ा हो जाएं, लेकिन ये छत्तीसगढ़ का भोलापन है जो एक बार छत्तीसगढ़ आया तो छत्तीसगढ़ का हो जाता है। तो भोलापन में खासियत है कि आपको जोड़ लेता है, फिर छोड़ता नहीं। भले वो जुड़ने के बाद जो छत्तीसगढ़ियों को हो जाए वो अलग बात है, लेकिन छत्तीसगढ़ की यही खासियत। बहुत सारे हम लोगों ने साथियों को देखा, अधिकारियों को देखा, व्यवसायियों को देखा, साहित्यकारों को देखा, पत्रकारों को देखा, यही काम करते करते फिर यहीं बस जाते हैं, फिर यहाँ से बाहर जाने की सोचते नहीं, अपने घर जाने की बात नहीं सोचते। ये ज़्यादा अच्छा लगता है। ये जो सहजता सरलता है ये हमारी अपनी थाती है, हमारी पूंजी है। संतों ने, ऋषियों ने तितिक्षा की बात कही कि यदि सामने वाला आलोचना भी कर दे, कठोर शब्द कह दे, आप पे हमला भी कर दे, तो आपके मन में उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। ये छोटा मोटा अभ्यास नहीं। और गांधी जी ने कितनी कितना अभ्यास किया होगा तब जाके हे राम निकला होगा।
लेकिन आज सबसे ज़्यादा जो लेखक है, साहित्यकार है, कवि है, उनकी स्थिति के बारे में विचार करता हूँ तो बहुत दुख होता है, क्योंकि जो साहित्यकार या लेखक या कवि अपने जीवन के अनुभवों को शब्दों के माध्यम से उसको पेपर में उतार लाते हैं, लेकिन जो प्रतिक्रिया देने वाले लोग हैं वो उस स्तर के नहीं होते। तो सत्य को परखना भी कोई आसान काम नहीं है। जो आप देख रहे हैं, जो आप सुन रहे हैं, वही सत्य नहीं है। जो सामने वाला देख रहा है, सामने वाला जो सोच रहा है, सामने वाला जो सुन रहा है, वो भी सत्य हो सकता है। और सत्य को आ, सत्य के बारीक बारीकी में जाएंगे तो फिर जो गांधी जी ने कहा कि सत्य के जो खोज है या सत्य के प्रयोग हैं, उसके बारे में उन्होंने कही, तो हर व्यक्ति के अपने सच हैं और उस सच के साथ ही जीवन व्यतीत करता है। यही शुभकामनाओं के साथ पुनः सुधीर सक्सेना जी, आप दीर्घायु हों, स्वस्थ हों और आपकी लेखनी कभी न थमे और निरंतर समाज को नई दिशा मिलती रहे। तो जब आपके आपकी जो पहचान अलग है, आपके कार्य अलग है, तो फिर जब आपके कार्य और विचार अलग अलग होंगे तो आपकी प्रतिष्ठा कैसी होगी समाज में, समझा जा सकता है। तो बादल जी ने बहुत अच्छी बातें कही, मैं आपका भी धन्यवाद करते हुए अपनी बात यहीं समाप्त करता हूं। आदरणीय चौबे जी को नमन करते हुए धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।
से ही हम।